हेलो मेरी प्यारी सी फैमिली, आज tipsworld पर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बैगन की एक मसालेदार सब्ज़ी। तो चलिए आपको बताती हूँ कि आप इसको आसानी से घर पर ही कैसे बना सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बड़े साइज़ का बैगन ले लिया है। आप चाहें तो मीडियम साइज़ का या छोटे बैगन भी ले सकते हैं। अब आप इसको साफ़ पानी से धो लीजिए। अब इसके बाद इसमें मीडियम साइज़ में पतले टुकड़े में इसको काट लीजिए। इसके टुकड़ों को आप बहुत ज़्यादा पतला मत कीजिएगा। अब इसके बाद एक कढ़ाई लीजिए, उसमें एक बड़ा चम्मच तेल गरम कीजिए और बैगन को अब उसमें उलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक भून लीजिए। ये कुछ ही मिनटों में लाइट ब्राउन हो जाएंगे। अब जब ये लाइट ब्राउन हो गए हैं तो इनको कढ़ाई से निकालकर एक प्लेट में निकाल लीजिए। अब उस कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दीजिए। तेल गर्म होने के बाद उसमें एक चम्मच जीरा डालिए और फिर एक चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डालकर भून लीजिए। अब उसमें आप एक प्याज बारीक काट कर डाल दीजिए और उसको गुलाबी होने तक इसको भी भून लीजिए। अब इसमें एक मीडियम साइज़ कटोरी के बराबर दही डाल दीजिए और उसमें एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला मिला दीजिए और इन सबको अच्छे से मिक्स कीजिए और तब तक भून लीजिए जब तक ये तेल ना छोड़ने लगे। ये ग्रेवी जल्दी तेल छोड़ने लगती है। अब इसमें आप बैगन, एक चम्मच कसूरी मेथी और स्वाद अनुसार नमक मिला दीजिए और इसको ढककर कुछ मिनट के लिए पका लीजिए। तो अब कुछ देर बाद ये तैयार हो गई है और इसमें आप कढ़ाई से इसको निकाल कर गर्मा गर्म सर्व कीजिए। ऐसे ही चटपटी मसालेदार रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और चैनल को लाइक और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.